Hello everyone, welcome to Study Glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, आज वर्ल्ड अपडेट्स में हम दो अपडेट जानेंगे। पहला अपडेट, अमेरिका में जनरल लॉयड जे austin पहले अश्वेत यानी फर्स्ट ब्लैक रक्षा मंत्री होंगे। और दूसरी अपडेट हमारे भारत से है। आर बी आई पाँच, दस और सौ के पुराने नोटों को जल्द ही सर्कुलेशन से बाहर करेगी। तो चलिए फर्स्ट अपडेट की बात करते हैं। दोस्तों, जनरल लॉयड जे austin को अमेरिका रक्षा मुख्यालय pentagon का चीफ बनाया गया है। austin जो है अमेरिका के पहले अश्वेत रक्षा मंत्री यानी ब्लैक रक्षा मंत्री होंगे। और जनरल austin जो है ये जो बाइडन के बेटे कैप्टन बी you Biden, जिनकी छियालीस ईयर की उम्र में ब्रेन कैंसर से मौत हो चुकी है, उनके साथ इराक में काम कर चुके हैं। दोस्तों, लॉयड का जो एक्सपीरियंस है वो सेना में इकतालीस इयर्स का रहा है, तो ये एक काफ़ी ज़्यादा लंबा इनके पास एक्सपीरियंस है और ये अपने इस करियर में सेना के कई बड़े पोस्ट में सर्विस दे चुके हैं। और ये दो हज़ार सोलह में रिटायर हुए थे। दो हज़ार दस से लेकर सोलह तक इराक में अमेरिका सेना के ये कमांडर रहे थे। हम कह सकते हैं कि जनरल austin के लिए ये बहुत ही प्राउडी मोमेंट रहा है और कहीं ना कहीं बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और इतनी बड़ी जो पोस्ट है, जो इतनी ज़्यादा जिम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी से भरी हुई पोस्ट जो है वो इनको मिल रही है अमेरिका में, और वैसे भी ये डिज़र्व भी करते हैं। तो अमेरिका जैसा कंट्री जहाँ पे हमें डोनाल्ड ट्रंप के टाइम बिल्कुल फ्रेश नक्सली भेदभाव का एग्जाम्पल देखने को मिला, यानी कहीं ना कहीं ब्लैक और वाइट का कॉन्सेप्ट जो है वो आज भी अमेरिका में जीवित है। और ऐसे में अगर कोई ब्लैक या कोई अश्वेत जो है वो ऐसी पोस्ट में, रक्षा मंत्रालय के ऐसे पोस्ट में पहुंचता है तो ये अपने आप में बहुत अहमियत रखता है। जो austin है ये अमेरिकी सेंट्रल के कमांड के भी चीफ रह चुके थे और अब ये pentagon में स्थित अमेरिकी रक्षा मुख्यालय जो है उसका ये नेतृत्व करेंगे। दोस्तों, जो दूसरी अपडेट है वो हमारे प्यारे भारत से है। आर बी आई ने बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की है। पाँच रुपए, दस रुपए और सौ रुपए के जो पुराने नोट हैं उनको लेके ये अनाउंसमेंट हुई है। और आर बी आई ने कहा है कि बहुत जल्द वो इन पुराने नोट जो हैं उनको वापस ले सकती है। आर बी आई के assistant general manager B Mahesh ने ये जानकारी दी है। इससे पहले दोस्तों हम सबको पता है कि नोटबंदी के टाइम में हजार और पाँच सौ के रुपए के जो नोट थे वो बाजार में एकदम से चलन से बाहर कर दिए गए थे और इससे लोगों के बीच में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन, परेशानी और अफरा तफरी का माहौल बन गया था और लोग काफ़ी ज़्यादा इसमें परेशान हुए थे। और इस तरह की जो समस्या है उससे बचने के लिए इस बार आर बी आई क्या करेगी कि पाँच, दस और सौ रुपए के जो पुराने नोट हैं उन्हें चलन से एकदम से बाहर नहीं किया जाएगा। पहले इस कीमत के जो नोट है उसको बाजार में जारी किया जाएगा और तब इन नोटों को सर्कुलेशन में आ जाने के बाद बाजार से पुरानी सीरीज के जो नोट हैं उन्हें वापस लिया जाएगा।
दो साल पहले आर बी आई ने फेक करेंसी पर रोक लगाने के लिए और करप्शन को कंट्रोल करने के लिए कई कीमतों के नोट जो हैं वो जारी किए थे और अब हम सब जानते हैं कि ये जो नोट हैं वो मार्केट में फ्लो में आ चुके हैं, सर्कुलेशन में आ चुके हैं और अब दोबारा से जो फेक करेंसी है उस पर रोक लगाने के लिए आर बी आई ने पुरानी सीरीज के कई नोट जो हैं वो वापस लेने का प्लान किया है। और जब भी इन पुराने नोटों के चलन पर रोक लगेगा तब लोगों को ये पुराने नोट जो है बैंक में जमा करने का टाइम दिया जाएगा। इन पुराने नोटों की जो टोटल कीमत है, जो वैल्यू होगी, वो व्यक्ति के या तो बैंक अकाउंट में जमा कर दी जाएगी या फिर उसे उसी कीमत के जो नए नोट हैं वो दे दिए जाएंगे। साथ ही आर बी आई ने जो दस रुपए का सिक्का जारी किया है वो भी बहुत लंबे समय से आर बी आई के लिए, बैंकों के लिए बहुत परेशानी का सबब बना है, क्योंकि कई बार जो है ऐसा र्यूमर फैल जाता है कि ये जो सिक्के हैं ये अवैध है, इलीगल हैं। क्यों ऐसा माना जाता है? क्योंकि लोगों का ऐसा मानना है कि ये जो रुपए हैं, ये जो सिक्के हैं, इन पर रुपी का मार्क नहीं है और इसीलिए लोगों को थोड़ा सा डाउट रहता है। लेकिन आर बी आई के जो ए जी एम है बी महेश, उन्होंने कहा है कि बैंक जो है समय समय पे दस रुपए के जो सिक्के हैं इसको लेके लोगों के बीच में अवेयरनेस जो है वो क्रिएट करती रहती है और बैंक जो है पूरी तरीके से कोशिश में है कि ये जो दस रुपए के सिक्के हैं ये बाज़ार में सर्कुलेशन में बने रहे। और इससे पहले आर बी आई ने जनता को दस रुपए के सिक्कों को की जो वैधता है उसको लेकर भी जागरूकता के लिए जागरूकता अभियान भी चलाए थे। So here is the end of this lecture. I hope आपको वर्ल्ड अपडेट्स की सीरीज पसंद आएगी। So thank you so much for supporting us.